दें दोस्तों मैं रंधिर अधिर अधिर अग्रिटेक के आपके शुब चैनल में आपका फिर्श स्वागत करता हूं दोस्तों आज हम बात करेंगे मुरेल फिर्श फार्मिंग का दोस्तों मुरेल एक हाई वैलू फिर्श है और हाई डिमांड फिर्श है दोस्तों इसका मार् और छुप मेंग किस तरह अजा बात करेंगे लिए किस तरह का पूंड को चाहिए इसके किसटों करना है त्रीसरा बात करेंगे लिए फीड मेंचमेंटड का किaba कैसे देना है और जोसे फ़िए पेंट पे दौस्तों हमदाइगे डीशह मनेजमेंट का किस सी मेंड्स और और कैसे आप उसको सकते हैं वह दोशे क्सारा क्रेंद कर सकते हैंS cambi अगर आपके आप मार्केट वैलू कम है तो आप मुरेल की तरफ जा सकते हैं लेकिन आपको बताता चलू कि मुरेल फिशेज जो है जनरली जो होती है नदी वाली मचलिया है और यह कॉमर्शिल फीट को खाना पसंद नहीं करती है इसलिए आप देखेगा कि आपको सीड लेते करके दे रहा है और वह आपको फीट कनवर्टेट फिशेज लेना है अपने लिए अलाब की बात करें दोस्तों तो वहां पर आप नॉर्मल सीड भी ले सकते हैं क्योंकि वहां पर उनके खाने के लिए कई सारे इंसेक्स जो कि जो छोड़ छोटे पानी में कि टाडू होते ह है वह उनका फेवरिट फीड होता है और साथी साथ जो छोड़ फीड होता है जो इसमें हाई प्रोटीन होता है इसलिए वह उनको खाके बड़ी हो जाती है लेकिन बाइफ्लॉक फिस फार्मिंग में आपको फीड कनवर्टेड ही सीड लेना पड़ेगा दोस्तों पहले पा बड़ेगा तो वह उचलती बहुत जादा है और जब बारिस का मौसम आता है दोस्तों तो वह आपके बंदे से थोड़ बड़ेगा तो वह बंदे से सरकते वे दूसरे पाउंड में भी चली जाती है इसलिए जो आपके पाउंड का डिजाइन है वह थोड़ा सा स्टेप व पाउंड में कि आपके पॉइंड के साइस क्या होना चाहिए और इसको हैर्विष्ट करना के लिए त्पोंड को सुखाना होता है दोस्तों है और हाव से निकाल के ही मट्टी में से हाथ से निकालके ही आप इस मचली का 100% हर्वेस्टिंग कर सकते हैं तो इसलिए छोटा तलाब इसके लिए बहुत ज्यादा अच्छा माना जाता है तलाब की साइच की बात करें दोस्तों तो तो 10,000 इसका एर्फिट से लेके 30,000 इसका एर्फिट यानि आधे एकर तक का तलाब बहुत अच्छा है और आपके पास ऐसा साधन होना चाहिए कि आप उस पानी को सुखवा सके या आप अपने तलाब में आउटले सिस्टम बगारा बना सकें कभी आप इसका 100% हर्वेस्टि डालके और फिर पानी को भरके 10-15 दिन के लिए छोड़ देना है और बीच में आप उसमें यूरिया का इस्तमाल कर सकते हैं तो 10-15 दिन बाद आपका पॉंट कोई प्रे तयार हो जाता है आपके सीड स्टॉकिंग करने के लिए दूसरे पाइंट भी बात करें दोस्तों कि बात करूं दोस्तों तो बैतर होता है कि आप इसको पांस ग्राम से बड़े के सीड को स्टॉक करें क्योंकि छोटे सीड में संख्या कम हो जाती है क्योंकि यह जो है इनका निचर होता है कि यह सुबह के समय ऑक्सिजन लेने के लिए उपर आते हैं और उस समय जो बड़् मात्रा में आपका प्रोडेक्शन नहीं होगा इसलिए आपको बड़े साइज का सीड सेलेट करना है पाँच ग्राम से प्लस के सीड को स्टॉक करना है दस ग्राम पंदर ग्राम का बच्चे अगर आपको मिलता है तो बहुत अच्छा है दोस्तों या उसमें आप ये कर सकते मुरेल के स्टॉकिंग का स्टॉकिंग देंसिटी की बात करें दोस्तों तो आप प्रती एकड़ इसमें आप 15 से 20,000 बच्चा स्टॉक कर सकते हैं अगर आपके पास पानी चेंज करने की फैसलिटी है अलग से आप ऑक्सिजन सप्लाई दे सकते हैं अपने पॉंड में तो आप इसकी देंसिटी 30,000 तक कर सकते हैं तो पान से 7,000 बच्चे को आपको इस्टॉक करना है तीसरे पांट की बात हम कर रहते दोस्तों की फीड मनेजमेंट फीड कैसा देना होता है जो मुरेल फीड होती है दोस्तों उनका जो फेवरेट फीड होता है उसकी बात करें तो इंसे फेवरेट है और लाइफ फीड फीड होती है जैसे कि आप ठिलापय की बात करता है और उसे उनको बहुत ज़्यादा प्रोटीन भी मिलता है मुरेल फार्मिंग में आपको हाई प्रोटीन फीड देना होता है अगर आप कमर्शेल फीड भी दे रहा है दोस्तों तो वहाँ पे आपको high protein feed यानि 38% से लेकि 40% तक का feed देना पड़ेगा इनके growth के लिए और अगर आप commercial feed दे रहा है तो आपका बात करूं body weight के इसाब से आपको starting में 5% देना है अगर आपकी देर 200 gram देनी 200 gram से उपर cross करेगा दोस्तों तो आपको body weight का 2% लगातार आपका 5 हर्वेस्टिंग तक आपको 2% body weight का खिलाते रहना है बीच बीच में दोस्तों बात करूं तो आप कुछ मिनर्स का भी यूज़ कर सकते हैं साथ ही fish milk का यूज़ कर सकते हैं और साथ ही आप wastage होत और साथ में सिर्फ और सिर्फ आप commercial feed ही यूज़ कर सकते हैं क्योंकि आपका पानी बहुत ज़्यदा गंदा होता है इसलिए आज कल commercial feed का यूज़ करना बहुत ज़्यदा अच्छा है और दोस्तों बताता चलो कि अगर आप commercial feed या कोई भी homemade feed भी यूज़ कर रहा है उसको आपको एक जगा नहीं खिलाना है आपको पूरे pond में तीन चार जगा या पांच जगा आप जगा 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 इसको रख दीजे क्योंकि अग्रेसिवली खाती है और एक ही जगा रहेगा तो बहुत ज़्यदा fishes वहां तूट पड़ेंगे इ चुने का इस्तमाल आपको रेगुलर करते रहना है अपने पॉंड में में बात बताता चलूँ कि मन्थली यानि महीने में एक बार कम से कम अपने पॉंड में आप पॉंड के एरिये के हिसाफ से चुने का इस्तमाल करते रहे ताकि आपका pH जो है वो disbalance ना हो और pH आपका stable बना रहा है उपने पाउन में क्योंकि pH जब down होता है तो skin की problem बहुत ज़्यादा आती है इसके साथ भी है दूसरा जो है इसमें आप सीफेक्स medicines होता है उसका रेगुलर यूज करते रहे है महीने में नहीं आप यूज कर पा रहा है तो दो महीने तीन महीने में एक बार आप सीफेक्स medicine का यूज करते रहे है precaution के तोर पे ताकि आपका water जो parameter है और water quality maintained है और आपके fishes को किसी भी परकार की बिमारी ना लगे दोस्तों और तीसरा जो पॉइंट है दोस्तों अगर आपके डिसिस आ जाता है तो आपके पास aeration का arrangement होना चाहिए साथ ही आप water exchange कर सकें ऐसी वरस्ता आप बना के रखें अगर high density में आपने डाल लखा है तो water exchange आपको हो प्रेन करके नया पानी फिल करना पड़ेगा अपने पॉंड कल्चर में अगर आप density कम रखे हुए हैं तो हो सकता है इससे आप बच जाए लेकिन अगर high density में रखे हैं तो पूरे कल्चर में एक से दो बार आपको अपना पानी चेंज करना पड़ेगा या oxygen की एक्सा oxygen की requirement आपको देनी पड़ेगी अपने पॉंड में लाट में बात कर दोस्तों प्रोडेक्शन का तो जिसका production duration है वो 8-10 महिना है और जो इसका harvesting size है वो 4-600 ग्राम इसका harvesting size है और live fishes के रू से 3-10 का production ले सकते हैं अपने एक एकड़ के तालाब में तो उसी साब चाप डिवाइट कर सकते हैं कि आप छोटे में कितना मिलेगा बड़े में कितना मिलेगा प्रोफिट भी बात करूं लास में दोस्तों तो यह आपके market के उपर depend करता है आपके production के उपर depend करता है तो इस से आपको profit percentage ज्यादा मिलेगा दोस्तों तो यह था दोस्तों moral farming के बारे में तो और बलाश्ट में बताता चलूं कि लोग फिए seat के लिए पुछेंगे कि seat कहां से मिलता है दोस्तों बताता चलूं कि south side में इसका seat सबसे जादा south side में मिलता है उसके बाद कलकत्ता में मिलता ह starting duration में मतलब March April में इसका south side में इसका seat अच्छा मिलेगा और इस समय जुन जुलाई से आपका कलकत्ता में इसका seat मिलना शुरू हो जाता है तो और जिनको भी seat की requirement है वो इसको description में number है वहाँ से आप contact कर सकते हैं वहाँ से आपको seat के लिए detail मिल जाएगी दोस्तों तो आज क के लिए इतना ही दोस्तों मिलता है नेक्स वीडियो में जाहिंगा